नमस्कार में जिगनेश ओल्ट निउस से 27 एप्रिल को रीपब्लिक भारत ने अपनी एक रिपोर्ट में एक शक्स के वीडियो मेसेज को चलाते हुए यह दावा किया इस रिपोर्ट के मुताबिक यह शक्स कोंग्रेस के विधायक अनिल उपाद्याय ने प्रधानमंत्री मोधि की जमकर तारीफ कर दी है उन्होंने यह कहा कि प्रधानमंत्री मोधि को वही नेता हटाना चाहते हैं जो भष्चाचारी और चोर है तस्वीरों में आप देख रहे हैं अनेल उपाध्याय को ये हैं तो कॉंग्रेस के नेता राहूल गांधी के नेता लेकिन हो गए हैं मोधी के मुरीद माई नेता नामक वेबसाइट जहां पर विधायकों और सांसदों के चुनाओं में खड़े रहे उमेद्वार और उनके विजयताओं का नाम का एक बहुत बड़ा ब्योरा दिया गया है वहाँ पर हमने अनल उपादिया नाम जब सर्श किया तो हमें पता चला कि ऐसा कोई व्यक्ति ना ही भाजपा का और ना ही कॉंग्रेस का नेता है आगे इस वीडियो में देखे गई शक्स की जब हमने पहचान की पुष्टी करने की कोशिश की तो हमें पता चला कि ये व्यक्ति मोहन पांडे है और ये कोई पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं है इंडिया टूडे के जरिये मोहन पांडे द्वारा जारी किये गए बयान में मोहन पांडे खुद कहते हैं कि वो किसी पार्टी से जुड़े हुए नहीं है और कैसे रीपब्लिक भारत ने उन्हें कॉंग्रेस का विदायक अने लुपाद्या कहकर बताया था नमस्कार मैं मोहन चंद्र पांडे इंडिया टुडे को इस वीडियो के माध्यम से मैसेज देना चाहता हूं कि मेरा एक वीडियो जो मेरी अपनी आवाज में था जिसको 27 तारीक को रेपब्लिक भारत नाम के चैनल ने प्रसारिद किया किसी अनिलुपाद्याय MLA कॉंग्र Alt News की इस रिपोर्ट और मोहन पांडे द्वारा जारी किये सारवजनिक बयान के बावजूद रीपब्लिक भारत ने अपना वीडियो फेस्बुक और यूटूब से डिलीट नहीं किया है ऐसी कोई भी भ्रामक खबर या सूचना जिसके बारे में आपको संदे हो उसे आप Alt News के WhatsApp नमबर पर भेज सकते हैं धन्यवाद